जय श्री राम। sanatan gyan ki ganga में आप सभी प्रबुद्ध जनों का पुनः हार्दिक अभिनंदन है। इससे पहले वाले वीडियो में महाभारत काल में भी हनुमान जी के बारे में दो जगहों पर हमने चर्चाएं की हैं। एक वहाँ पर जहाँ अर्जुन के साथ उनका संवाद होता है और एक वहाँ पे जहाँ पे भीम के साथ उनका सामना होता है। ये तीसरा ऐसा जगह है जहाँ पर हनुमान जी द्वापर युग में उजागर होते हैं। होता यूँ है अपन की हनुमान जी अब आशीर्वाद दे चुके हैं अर्जुन को कि अर्जुन के जो ध्वज है, जो उनका जो अर्जुन का जो रथ का जो ध्वज है उस पर हनुमान जी सदैव विराजमान रहेंगे कुरुक्षेत्र में जब तक लड़ाई चलती रहेगी तब तक। तो महाभारत के युद्ध में अर्जुन के रथ पर बैठे हनुमान जी कभी-कभी खड़े होकर के कौरवों की सेना की तरफ घूर कर भी देख लेते तो कौरवों की सेना में तूफान की गति से युद्ध भूमि छोड़ करके भागने का हाहाकार मच जाता था। हनुमान जी से रहा नहीं जाता था। तो जब कभी भी वो उस पताके से ही घूर करके उस तरफ देख लेते थे तो कौरवों में भागने की होड़ लग जाती थी। हनुमान जी की दृष्टि का सामना करना किसी के साहस की बात नहीं थी। और यही उस दिन भी हुआ जिस दिन अर्जुन और कर्ण का सामना हो रहा था। कर्ण अर्जुन पर अत्यंत भयंकर बाणों की वर्षा किए जा रहा था। उन बाणों की वर्षा से जो रथ के जो चालक थे, जो रथ के सवार थे, जो रथ पर जो सवार थे अर्जुन थे, और जो रथ के जो संचालक थे भगवान श्री कृष्ण, उन पर भी बाण लगते जा रहे थे। और एक समय ऐसा आया कि भगवान श्री कृष्ण के कवच कट करके गिर गए और भगवान के कोमल कोमल शरीर में कर्ण के तीखे तीखे बाण लगने लगे। हनुमान जी से ये बर्दाश्त नहीं हुआ और हनुमान जी जैसे उनको देखे अकस्मात उग्र हो गए और उग्र करके गर्जना करने लगे। और उठा उठ गर्जना करने के बाद से वो जैसे कि कूद करके और कर्ण को मारने के लिए दौड़ने के लिए उतारू हो गए। जैसे ही श्री कृष्ण भगवान ने देखा कि हनुमान जी कर्ण को मारने के लिए उतारू हो रहे हैं, उन्होंने अपना दाहिना हाथ उठाया और उनको बैठा बैठ बोले, बैठ जा, सिट डाउन, आराम से बैठ जाइए। उनको ऐसा मानो उनका, और इसमें हुआ ये था कि हनुमान जी के गर्जना से ऐसा ऐसा आवाज निकला जैसे मानो कि ब्रह्मांड ही फट जाएगा। कौरव सेना तो पहले ही भाग चुकी थी, पांडवों की सेना में भी खलबल खलबली मच गई कि ये इतना इतना भयंकर आवाज किसका आने लगा। भगवान श्री कृष्ण तुरंत उठ करके और भगवान और हनुमान जी को स्पर्श करके उनको सावधान किया और उनको बताया, हे पवनपुत्र रुकिए, ये आपके क्रोध करने का समय नहीं है। भगवान श्री कृष्ण के स्पर्श से हनुमान जी रुक तो गए, किंतु उनकी पूंछ आकाश में खड़ी हिल रही थी, उनके दोनों हाथों की मुट्ठियां बंद थीं और दांत कटकटा रहे थे और आग्नेय नेत्रों से कर्ण को घूर करके देख रहे थे। हनुमान जी का क्रोध देख करके कर्ण और उसके सारथी कांपने लगे।
कर्ण के हाथ से उसका धनुष छूट करके गिर गया। हनुमान जी का क्रोध शांत न होते देख भगवान श्री कृष्ण ने कड़े स्वर में हनुमान जी को चेताया, मेरी ओर देखें, अगर आप इसी प्रकार कर्ण की ओर कुछ क्षण और देखेंगे तो आपके क्रोध मात्र से ही कर्ण जल करके भस्म हो जाएगा। ये त्रेता युग नहीं है, ये द्वापर है। इस युग में आपके पराक्रम को तो दूर, आपके तेज को यहाँ पर कोई सहन नहीं कर सकता है। इसलिए आप युद्ध में शांत हो जाएं। ये समय आपके लिए नहीं है। आपका युग जो था वो त्रेता युग था, ये जो समय है अर्जुन का है और अर्जुन को आप लड़ाई लड़ने दें। और इस प्रकार समझाने के बाद से जैसे तैसे हनुमान जी शांत होकर के बैठ जाते हैं और तब उसके बाद से पुनः अर्जुन और कर्ण के बीच में युद्ध प्रारंभ होता है। तो ये हैं अतुलित बल धामम हनुमान जी, जो जहाँ पर भी खड़े हो जाते हैं वहीं से नई नई चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। भगवान ये हनुमान जी के तेज को बर्दाश्त करने का द्वापर युग में किसी के पास साहस नहीं था, इसलिए भगवान श्री कृष्ण ने उनको शांत रहने का अनुरोध किया और इस तरीके से उनका उनकी बात मान करके पवन पुत्र शांत हो गए। फिर मिलते हैं एक नई कहानी के साथ, तब तक के लिए जय श्री राम।